चाप्टर की तरह बढ़ते हैं that is called control and coordination, अभी यह भी चाप्टर जो है that is carry a lot more weightage that is 5 to 7 marks with option 7 आता है basically अभी यह जो चाप्टर है basically बहुत सारे students को हाट जाता है क्योंकि से हमको brain का function है इतने सारे glands है उनके hormones है उनको कैसे याद में रखे उसके साथ में जो PNS, ANS है हमारा जो भी कुछ है autonomous nervous system है spinal cord के बार में conduction of nerve impulse, reflex action होता है तो इसमें हम छोड़ा छोड़ा topic करके हम बात करते है बैसिकली brain का जो है एक बार neuron के structure बार में उसके साथ साथ में जो reflex action आता है उसके बाद में anatomy of eye इसका थोड़ा सा जो भी डाइग्राम के ऊपर है थोड़ा सा concentration कर लीजे ear को एक बार देख लीजेगा that is अभी सबसे important इसमें से क्या है इसमें से सबके सब important that is pituitary gland, thyroid gland, adrenal gland and the हमारा pancreas जो है जो हमारे लिए क्या काम करता है तो यह जितने भी gland है वो क्या करता है कोई ना कोई hormone secretion का हमारे body में काम करते है तो यह जो hormones है तो that is very much important or essential for the normal functioning of the body तो एक बार इसको overlook कर लीजेगा जितना आप से हो रहे है उतना कर लीजेगा मेरे कहल से जो हुशर बच्चे वो तो पूरा कर सकते है लगान अगर कोई ऐसा बंद है जिनको यह थोड़ा सा difficult जा रहा है तो इसको आप option में पकर सकते है जो आपको समझ में आ रहा तो अभी एंड टाइम पर हम इसको कैसे द्यान में रखें तो जो मोटा मोटा है वो आप मोटा मोटा कर लीजेगा अगर आप मेंसे सब्स्ट्रक्चर आए हो गया जैसे डाइग्राम हो गया उसको एक बार ओर लुक कर लीजेगा एक बार इसको overlook कर लिजे और मैं जो बोल करके भी इसमें से आफ 3-4 मार्क्स आराम से ले सकते हो सो डोंट वरी खुद के ओपर भरोसा रखिए पढ़ते चलिए अभी भी आपके पास इनफ टाइम है जो आप पूरा पढ़ाई कर सकते हो चलो best of luck and keep watching and like the videos